Subscribe DDS NACHNA and OK bell icon and all new update.
नमस्कार, मैं DDS NACHNA आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत करता हूं। और आज का जो वीडियो टॉपिक है वो एक चटनी के बारे में है जो गर्मी से आपको राहत दिलाती है, आपकी पेट की समस्या से आपको राहत दिलाती है। अक्सर आपने देखा होगा कहीं आप बाहर खाना जा खाना खाना जाते हैं तो आपके सामने पेट पेट की समस्या हो ही जाती है, क्योंकि काफ़ी चटपटा या कुछ ऐसा खाने की वजह से आपका पेट गड़बड़ हो जाता है, पेट दर्द करने लगता है और दो तीन दिन तक आपको काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है। तो मेरे हाथ में एक कांच की गिलास है, इसमें मैं आपको एक दिखा दूँगी, एक चटनी है। इस चटनी को कैसे बनाना है आगे इस वीडियो हम जानेंगे, तो वीडियो पूरा देखेंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो को शेयर ज़रूर करना और वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उसके बाजू में एक छोटा सा घंटी का बेल का आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि सारे नए नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। और ये चटनी कितने स्वाद के साथ खा सकते हो, अनगिनत स्वाद के साथ इस चटनी को आप खा सकते हो। तो ये फार्मूला मैं आपको तरीका बताता हूँ बनाने बनाने का। इस तरीके से आप चटनी का अलग अलग टेस्ट ले सकते हो और अलग अलग स्वाद के साथ इसको खा सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एक स्पेशल चटनी। चटनी को बनाने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। बाज़ार से आपको इस तरह की एक जोटी का नारियल आता है जिसके ऊपर इस तरह की जोटी होती है और वो ये जो नारियल होता है इसके अंदर इस तरह की एक हार्डनेस की एक परत होती है इसके ऊपर। आपने देखा होगा बाज़ार से आपको पानी वाला नारियल लाना है जिसको बोलते हैं, और उसमें पानी बजना चाहिए। इसको हिलाओगे ऐसे तो इसके अंदर पानी की आवाज़ आनी चाहिए। उसके बाद जब आप इसको फोड़ोगे तो उसका पानी आपको इसमें यूज नहीं करना है, क्योंकि पानी से चटनी ख़राब हो सकती है आपकी। तो ये जो नारियल है इसको फोड़ोगे तो इसमें से सफ़ेद कलर की एक गिरी निकलती है, सफ़ेद कलर की, जिसको हमारे भाषा में यहाँ पे अंदर की जो गिरी उसको चुटकी बोला जाता है। तो वो सारी आपको निकाल देनी है किसी चम्मच या चाकू की सहायता से कुरेच के। फिर उस गिरी को आपको मिक्सचर में और मिक्सचर के जार में डालना है और आपको बाज़ार से लेके आना है एक फ्रेश हरा पुदीना। आप अपने इस तरह से मेरे गार्डन में वहाँ पे मैंने लगा के रखा है, तो आप अपने गार्डन में अगर हो तो वो ले सकते हो, नहीं तो आप बाज़ार से हरा पुदीना ला सकते हो। तो इस तरह की जो चटनी है आप आसानी से बना सकते हो। और वो जो चटनी है नारियल और पुदीना आपको बिल्कुल क्रश कर लेना है मिक्सी के अंदर और एक पेस्ट बन जाएगा आपको। इस तरह का जो गिलास में पेस्ट दिख रहा है ये पेस्ट बन जाएगा इस तरह का। ये पेस्ट आपको स्टोरेज फ्रीज में करके रखना है, इसके अंदर कुछ नहीं मिलाना है, खाली ग्रीन पुदीना और जो ये नारियल की गिरी है इसको ही क्रश करके रखना है, क्योंकि नारियल और पुदीना दोनों ही ठंडक देने वाले होते हैं। पुदीना पेट की गर्मी में राहत देता है, नारियल भी यही काम करता है कहीं ना कहीं।
तो नारियल का पानी मैंने आपको बता दिया कि इसके अंदर यूज नहीं करना, आप जो इसके अंदर थोड़ा सा पानी निकलेगा उसको आप पी सकते हो, क्योंकि पानी अगर इसके अंदर आपने डाल दिया तो आपकी चटनी बिगड़ जाएगी। और फिर इसके बाद में आपको अलग अलग टेस्ट में इसको खाना है तो इसको आप खा सकते हो। जैसे कि आपने दो तीन दिन ऐसा सादा खा लिया तो आपका जो पेट की गर्मी है उसमें आपको राहत मिल जाएगी, पेट दर्द में राहत मिल जाएगी, क्योंकि चटपटा खाने से आपके पेट में अक्सर ऐसा हो जाता है। तो ये उपयोग आप करें। उसके बाद में इसको चटपटा चटपटा बनाना है तो चटपटा बनाने के लिए इसमें जलजीरा प्रयोग कर सकते हो, जीरा प्रयोग कर सकते हो, और थोड़ा बहुत नींबू का एक दो बूंद का इस्तेमाल करके इसको चटपटा बना सकते हो, उसके साथ आप खा सकते हो अगर आपको ऐसा स्वाद अच्छा ना लगे। और इसको तीखा बना के खाना है और एक तीखा बना के चटनी बना बना के खाना है तो इसी पेस्ट का इस्तेमाल आप कर सकते हो। आपको अलग से आ, कोई भी इस तरह का इसके अंदर पेस्ट यूज़ नहीं करना। मैं इसी पेस्ट के अंदर आपको बता दूँ क्या डालना है। इसके अंदर आप थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, अगर लाल मिर्ची नहीं चाहते हो तो ग्रीन मिर्ची जो आती है उसको मिक्सी में क्रश करके उसका पेस्ट बना के इसके अंदर मिक्स कर लीजिए। और इसके साथ आपको अगर प्याज या लहसुन कुछ बना के डाल के खाना तो इसमें मिक्स करके आप खा सकते हो। अगर इसको इमली की चटनी के साथ खाना चाहते हो तो आप इमली की जो चटनी होती है इसके साथ मिक्स करके खाइए तो इसमें एक अच्छा चटपटापन नारियल के साथ आएगा आपको। और इमली भी जो होती है कहीं ना कहीं पेट के लिए अच्छी रहती है, गर्मी के लिए अच्छी रहती है। तो ये चार या पांच अलग अलग स्टेप हैं जिसको अलग अलग स्वाद के साथ आप इसको खा सकते हैं। वीडियो आगे शेयर करें ताकि इस गर्मी की मौसम में, इस तेज़ गर्मी से आप अपने पेट को बहुत लाभ दे सकते हैं। तो मैं एक और प्रयोग आपको बता देता हूँ, आप वो भी करके देख सकते हैं। जिनको बवासीर या मस्से की तकलीफ़ होती है तो उनके लिए भी ये नारियल की चटनी अच्छी रहती है। और एक प्रयोग और है जो आप कर सकते हो, मैं आपको बताता हूँ। को पूरी तरह से छीलेंगे तो इस तरह का जो कचरा निकलेगा, ऊपर की जुट है, इसको आपको फेंकना नहीं है और इस खोल को भी फेंकना नहीं है। ये खोल एक किसी लोहे की पात्र में आपको लेना है। लोहे की पात्र में इसको पूरे जो इसका जो है खोल, मेरे पास मैंने एक थैली में सेव करके रखा है, तो वो पूरा मिक्स करके उसमें आग लगानी है। आग लगा दोगे तो ये पूरा जल जाएगा, जल के राख बन जाएगा इसका, बिल्कुल एकदम राख का भस्म का पाउडर बन जाएगा। तो जो भस्मी का पाउडर है उसको आपको किसी डब्बे में स्टोर करना है राख बनने के बाद। और सुबह सुबह जब दही के साथ उसका एक चम्मच प्रयोग करना है आपको, सुबह उठते ही दही के साथ, तो आपकी जो बवासीर या मस्से की प्रॉब्लम है उसमें आपको काफ़ी सारी राहत मिल जाएगी। तो ये प्रयोग भी आप ज़रूर करें। ये नारियल का प्रयोग है और नारियल के दोनों प्रयोग मैंने आपको बताए हैं। और पेट की गर्मी के लिए मैंने आपको बताया कि ये चटनी सबसे बेस्ट है। इसमें पुदीना मिक्स कीजिए और इसके साथ खाइए, आपकी जो पेट की जो गर्मी है उसमें ये निजात दिलाएगा आपको। और एक प्रयोग मैं आपको और बता रहा हूँ कि इस चटनी के साथ आप जो इसब गोल जो आता है, इसब गोल की जो छिल आती है, सत्त आता है, इसका भी प्रयोग कर सकते हैं, जो पेट के लिए काफ़ी लाभकारी रहती है। और पेट की समस्याओं में ये भी काफ़ी फ़ायदा करता है, जो इसब का छिल होता है ये। तो इसका प्रयोग कीजिए, आपको काफ़ी राहत मिलने वाली है पेट में और पेट की समस्याओं से।
तो मैंने आपको एक साथ दो प्रयोग बता दिए हैं, ये दोनों प्रयोग आप ज़रूर करें और अपने पेट की गर्मी से आप निजात पा सकते हो। और जिन लोगों को बवासीर या मस्से की तकलीफ़ है उनके लिए मैंने एक दूसरा जो स्टेप बताया वो भी आप कर सकते हो। तो ज़रूर ये प्रयोग कीजिए और मेरे इस वीडियो को लोगों के साथ शेयर करें, ये जानकारी लोगों तक पहुँचे ताकि ये इसका लाभ ले सके। सबसे सस्ता इलाज है पेट के लिए। पेट की समस्या आम लोगों को होती है तो ये ज़रूर प्रयोग करें। वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट कर दे और शेयर ज़रूर करें प्लीज़।